आज हम आपको जानकारी दिलवाने जा रहे हैं जाड़े के मौसम में बैंगन के रख रखाव के बारे में। तो आइए देखते हैं बैंगन फसल के बारे में।
किसान भाइयों, पहले तो हम बात करेंगे कि जैसे कि हम नियंत्रण या बचाव की जब बात करते हैं तो प्रबंधन की बात करें कि कम से कम कीट हमारा अगर हम किस तरह से बैगन के फसल को प्रबंध करें शुरुआत से, बीज लगाने के बाद से, कि जिससे कि कम से कम कीट हो और अगर कीट आवे तब हमको उसके नियंत्रण के बारे में सोचना पड़े। तो होता क्या है कि जब आप बैगन लगा रहे हैं तो जब बिचड़ा तैयार कर रहे हैं तो आप बिचड़ा तैयार करने के समय से ही उसका प्रबंधन पर ध्यान दें। जैसे कि अगर आप जहाँ भी बिचड़ा लगा रहे हैं तो वहाँ पर जो है, चाहे तो आपके पास अगर प्लास्टिक का घर है, पॉली हाउस है, तो उसमें प्लास्टिक के ट्रे में बिचड़ा तैयार करें। अगर आपके पास नहीं है तो जहाँ भी आप खुले खेत में अगर बिचड़ा तैयार कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है नाइलॉन का मच्छरदानी जो सफ़ेद रंग का आता है, उससे जो बिचड़ा को अगर ढक करके करते हैं तो उससे क्या होगा कि 25 से 30 दिनों तक जो है कोई भी कीट का आक्रमण जो है हमारे पौधे पर नहीं पड़ेगा। जब बिचड़ा हमारा स्वस्थ रहेगा तो जो पौधा का रोपाई होगा तो वहाँ पर भी जो है हमारा जो है कीट वहाँ से नहीं आएगा। होता क्या है कि जब हम बिचड़ा में ही के ध्यान सही से नहीं देते हैं तो वहाँ से कीट जो है हमारा खेत में आता है। जब रोपाई करते हैं तो पौधा बहुत ही कोमल रहता है, छोटा रहता है, तो वहाँ पर हम ज़्यादा छिड़काव भी नहीं कर सकते। तो उस समय हमको ध्यान देना है कि प्रबंधन कैसे करें बिचड़ा में, कि जिससे कि आपको मच्छरदानी लगा के करें कि कीट के संपर्क में नहीं। उसके बाद दूसरा है कि जब आप रोपाई कर दिए हैं तो रोपाई करने के बाद आप जो प्रतिदिन जो है बैगन के खेत में मूल्यांकन करते हैं, निरीक्षण करते हैं, तो खेत में देखें कि कहीं पर कुछ उस तरह का कीट तो नहीं दिखाई पड़ रहा है। जैसे आप देखेंगे कभी-कभी जो है कैटरपिलर जो बोलते हैं, पत्ती, कोई कोई पौधा के पत्ती के नीचे जो है पूरा जाल बनाए हुए रहता है, सभी पौधा में नहीं रहता है, सभी पत्ती में नहीं रहता है। तो उस तरह का जब आपको लक्षण दिखाई पड़े तो उसको आप काट करके हटा दें और इस सब करें। उसके साथ साथ जो है नीम का खली का प्रयोग करें खेत में, जिससे कि है आपको कीट जो है नीम के प्रभाव से जो है कीट कम आएगा। उसके अलावा अभी एक क्रॉप गार्ड करके चला हुआ है, जो पीले रंग के और नीले रंग का प्लास्टिक आता है, उसमें जो है जेल लगा दिया जाता है चिपकने वाला। तो अपने खेत में जब हम बैगन का रोपाई किए हैं उस समय अगर उस तरह का क्रॉप गार्ड को एक एकड़ में पचास प्लास्टिक लगता है और उसका खर्चा मात्र आपको साढ़े आठ सौ से नौ सौ आता है। उस तरह के प्लास्टिक को जब हम अपने खेत में लगाते हैं तो शुरू में जो भी कीट, बैस कीट आते हैं।
वह जो है पीले रंग पर और नीले रंग पर आकर्षित होते हैं। वहाँ पर जा कर के जब चिपक, क्योंकि वहाँ पर चिपचिपा पदार्थ लगा हुआ है, जब उनके संपर्क में जाते हैं तो वहाँ चिपक जाते हैं और वहाँ से वो छूट नहीं पाते हैं, तो उससे क्या होता है कि वह मर जाते हैं। मरने से क्या होता है कि उनका संख्या कम होता है, उनका प्रजनन कम होता है, तो कीटों का नियंत्रण हो जाता है। तो इन सब बातों को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो इससे क्या होगा कि बैगन में जो कीट प्रबंधन आसानी हो गया। अब रही बात कि आपको जो कीट आ गया उसका नियंत्रण कैसे करें।